नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Piyush Ranjan, sir Ganga Ram hospital new Delhi, New Delhi में gastroenterologist हूँ। आज आपसे इस वीडियो में मैं आपसे एक बहुत ही कॉमन समस्या का जो गैस्ट्रोइंटेस्टिनल मैनिफेस्टेशन होता है उसके बारे में बात करूंगा। tuberculosis यानी कि टीबी एक बहुत ही कॉमन इन्फेक्शन है। लंग्स की टीबी आपने आमतौर पे सुनी होगी, ग्लैंड्स की टीबी देखी होगी, पर आपको ये जान के आश्चर्य होगा कि टीबी बहुत ही ज़्यादा मात्रा में गैस्ट्रोइंटेस्टिनल ट्रैक्ट को भी अफेक्ट करती है, जिसको हम intestinal TB कहते हैं। तो intestinal TB के क्या लक्षण होते हैं? टीबी का इलाज तो देखिए स्टैंडर्ड है, जब भी टीबी का डायग्नोसिस होगा छः महीने से लेकर के नौ महीने तक का, यूजुअली छः महीने का treatment इसमें काफ़ी होता है। और उसके पहले का जो डायग्नोस्टिक वर्कअप होता है ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट है, और ये समझना कि किन हालातों में हमें टीबी सस्पेक्ट करनी चाहिए और उसको हम डायग्नोज कैसे कर सकते हैं। तो टीबी एक तरह का Mycobacterium tuberculosis एक बैक्टीरिया होता है, ये बहुत ही स्लोली मल्टीप्लाइंग बैक्टीरिया है। हाई प्रिवेलेंस एरिया जैसे हिंदुस्तान है, इसमें जनरली ये ट्यूबरकुलर इन्फेक्शन हम काफ़ी अर्ली लाइफ में एक्सपोज्ड होते हैं और बॉडी की इम्यूनिटी इसको कंटेन करके रखती है। तो जब भी हमारी इम्यूनिटी घटती है ये tuberculosis रीएक्टिवेट होता है, या हम बाहर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं अगर हम किसी टीबी के मरीज़ के संपर्क में आते हैं, उससे यूजुअली लंग्स की tuberculosis ज़्यादा होती है। ये जो intestinal tuberculosis होती है ये ज़्यादातर रीएक्टिवेशन होती है। तो आंतों में tuberculosis जो होती है वो तीन हिस्सों में हम इसको बांट सकते हैं। पेट के अंदर काफ़ी सारे लिम्फ नोड्स होते हैं। अगर आपने देखा होगा बच्चों में नेक के अंदर गले में ग्लैंड्स हो जाती है, बोलचाल की भाषा में लोग इसको गिल्टी कहते हैं, और इससे कई बार पस भी आ सकता है। तो ये लिम्फ नोड्स होते हैं हमारे बॉडी में, पेट के अंदर होते हैं, शरीर के हर भाग में है, ये इंटेस्टाइन के अंदर भी होते हैं, पेट की झिल्ली के बीच में, तो ये बढ़ जाते हैं। इनको mesenteric lymph nodes, retroperitoneal lymph nodes, peripancreatic lymph nodes, अलग अलग लोकेशन के हिसाब से इनका नामकरण है। तो ये बढ़ जाती है। ये है ट्यूबरकुलर लिम्फेडिनोपैथी, यानी कि tuberculosis के कारण लिम्फ नोड्स बढ़ गई। इसमें पेट के अलावा चेस्ट में हो सकती है, नेक में हो सकती है, पूरे बॉडी को इन्वॉल्व कर सकती है, बट पेट एक कॉमन साइट होता है। आंतों की टीबी का दूसरा हिस्सा होता है जब पेट की झिल्ली में, जिसको हम मेसेंट्री कहते हैं, उसमें हो, पेरिटोनियम में tuberculosis हो जाए तो इसके कारण पेट में पानी भरता है, इसको हम असाइटिस कहते हैं। एक अन्य वीडियो में मैंने आपसे असाइटिस के बारे में बात की है। और पेट की झिल्ली की टीबी के कारण पेट में पानी भरना यानी कि Tubercular peritonitis एक बहुत ही कॉमन बीमारी है। और तीसरी चीज़ होती है आंतों के अंदर अगर टीबी हो जाए। आंतों के अंदर टीबी जो होती है सबसे ज़्यादा छोटी आंत और बड़ी आंत का जो जंक्शन होता है यानी कि आइलियोसीकल जंक्शन, इसको इन्वॉल्व करता है। और इसके कारण आंतों में रुकावट होना यानी कि पेट में दर्द के साथ उल्टियाँ आना या लूज मोशंस आना, दस्त होना या ब्लीडिंग होना, ये हो सकता है। तो ये तीन मेन लोकेशन है जहां आंतों में टीबी हो सकती है। इसके अलावा चूंकि टीबी एक तरह का सिस्टमिक इन्फेक्शन है जो कई तरह के और लक्षण पैदा करता है, जिसमें से सबसे महत्वपूर्ण बुखार आना और वज़न का कम होना, भूख ना लगना, ये सिस्टमिक मैनिफेस्टेशंस होते हैं किसी भी इन्फेक्शन के, जो कि बहुत तेज़ी से नहीं फैल रहा है, धीरे धीरे फैलता है। और कई बार हम सोचते हैं कि हाँ, हम शायद डाइटिंग कर रहे हैं इसलिए वेट कम हो रहा है। यहाँ एक बात मैं, मैं आपको बहुत ही महत्वपूर्ण बता दूं कि मेरे अनुभव में मैंने देखा है कि ज़्यादातर यंग लड़कियां जो बहुत ही अच्छे बैकग्राउंड से आती हैं, जिनमें खाने पीने की कोई कमी नहीं है, वेट कम करने के हिसाब से जब डाइटिंग कर रही होती है, tuberculosis का रीएक्टिवेशन होता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि कहीं ये छुपा हुआ है शरीर में, जब आपके शरीर की ताकत कम हुई ये वापस उभर करके आता है। तो लोग समझते हैं कि हम डाइटिंग से वेट कम कर रहे हैं और हो इसका ऑपोजिट रहा होता है, किसी बीमारी से वेट कम हो रहा होता है। और लोग बड़े हैरान होते हैं क्योंकि tuberculosis के बारे में एक मान्यता है कि ये शायद ये बहुत गरीब लोगों की बीमारी होती है जो कि खांसी और इससे तक ही संबंधित होती है, आंतों में टीबी होती है। इस तरह की धारणा और मान्यता लोगों में प्रचलित नहीं है। तो जब भी ये सस्पेक्ट हो इन symptoms के आधार पर तो इसका डायग्नोसिस बड़ा सिंपल होता है। अगर पेट की झिल्ली में पानी है, अल्ट्रासाउंड में दिख रहा है और उसको हम नीडल के ज़रिए सिर्फ एक डायग्नोस्टिक पाँच से दस एम एल अगर फ्लूइड निकालें, उसके सिंपल टेस्ट प्रोटीन, एल्बुमिन और एक सिंपल टेस्ट होता है जिसको हम एडीए कहते हैं, एडिनोसिन डीएमाइनेज, ये एक एंजाइम होता है। अगर इसकी मात्रा एक लिमिट से बढ़ी हुई है तो हम काफ़ी सर्टेनिटी से, नियरली 90% सर्टेनिटी से टीबी को डायग्नोज कर सकते हैं। इसके अलावा एक सीटी स्कैन कराना आवश्यक होता है ताकि और कहीं अगर फैला हुआ हो, चेस्ट एक्सरे कराना और सिंपल टेस्ट मॉन्टूज टेस्ट। यहाँ पे एक बहुत महत्वपूर्ण बात है ये मॉन्टूज टेस्ट के बारे में। कई सारे लोग ये करते हैं कि सिर्फ मॉन्टूज टेस्ट करा करके, मॉन्टूज टेस्ट को ट्यूबरकुलिन टेस्ट कहते हैं, जिसमें टीबी का जो बैक्टीरिया होता है उसका एंटीजन स्किन के नीचे इंजेक्ट करते हैं डर्मिस में, इंट्राडर्मली, और उसका रिएक्शन देखते हैं। आपने भी देखा होगा काफ़ी सारे लोग। तो कई लोग सिर्फ इस मॉन्टूज पॉजिटिविटी को टीबी का इन्फेक्शन का प्रूफ मानते हैं, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होता है। tuberculosis, ये मॉन्टूज टेस्ट का पॉजिटिव होना इस चीज़ का इंडिकेटर है कि हमारे शरीर में कभी भी बैक्टीरिया आया है। इनफैक्ट अगर मॉन्टूज टेस्ट नेगेटिव आ रहा है तो ये ज़्यादा चिंताजनक चीज़ है कि हमारे शरीर में इम्यूनिटी शायद नहीं है और हम उसको रिएक्ट नहीं कर रहे हैं। चूँकि हम एक हाई प्रिवेलेंस जोन में रहते हैं, हम उसमें से ज़्यादातर लोग tuberculosis से पहले एक्सपोज्ड है, तो मॉन्टूज टेस्ट हमेशा पॉजिटिव आएगा। तो कृपया उसके कारण टीबी को डायग्नोज ना करें या यदि उसके ज़रिए बताया गया है। जो मैंने बताया सबसे कॉमन चीज़ पेट का पानी आया तो उससे निकालना, या इंटेस्टाइन में अगर tuberculosis है छोटी आंत और बड़ी आंत के जंक्शन पे, तो कोलोनोस्कोपी के ज़रिए वहाँ पर देखना, उसकी बायोप्सी लेना।
और उसकी हिस्टोपैथोलॉजी में कुछ चेंजेस होते हैं, ग्रैनुलोमास कहते हैं उनको, केजिएटिंग ग्रैनुलोमास, या टीबी का बैक्टीरिया भी दिख सकता है, ये अनकॉमन होता है। और आजकल कई सारे टेस्ट होते हैं जो बायोप्सी में जीन एक्सपर्ट एक बहुत ही हेल्पफुल टेस्ट है जो कि तुरंत ही 24 घंटे के अंदर ये बता सकता है कि टीबी है या नहीं। इसके अलावा टीबी का कल्चर, देखिए किसी भी इन्फेक्शन का डायग्नोसिस जो होता है 100% तभी होता है जब वो बैक्टीरिया दिखे या डायरेक्टली या उसके कल्चर में। टीबी के बैक्टीरिया को डायरेक्टली डिमॉन्स्ट्रेट करना बहुत मुश्किल होता है, उसको कल्चर करना काफ़ी डिफ़िकल्ट होता है, तो हम कई बार ये इनडायरेक्ट टेस्ट का सहारा लेते हैं। तो अल्ट्रासाउंड, सीटी स्कैन, कोलोनोस्कोपी, ये सिंपल टेस्ट हैं जिनके ज़रिए ये बताया जा सकता है। प्लस अगर साथ में किसी को चेस्ट में पैरेलली उसका प्रूफ मिल गया तो ये चीज़ें और आसान हो जाती हैं। और ये मॉन्टूज टेस्ट, ईएसआर, ये ऐसे टेस्ट हैं जो सपोर्टिव टेस्ट होते हैं, एंसिलरी टेस्ट होते हैं, ये प्राइमरी टेस्ट नहीं है। तो जब भी आप किसी भी को ये symptoms हो, ये क्लिनिकल फीचर हो, साथ में जो इंटेस्टिनल फीचर्स, पेट फूल रहा हो, असाइटिस में पेट में पानी भरेगा, लूज मोशंस आ रहे हो, वेट कम हो रहा हो, तो टीबी हम सस्पेक्ट करते हैं और इसको बहुत सिंपल टेस्ट के ज़रिए इसको प्रूव कर सकते हैं। टीबी का treatment बड़ा ही सिंपल है, छः महीने की दवाइयाँ होती हैं। Intestinal TB में कई बार कुछ लोग इसको एक्सटेंड करते हैं रिस्पॉन्स के बेसिस पर। टीबी के treatment में हर किसी treatment में जैसी बात होती है, कंप्लायंस बड़ा ज़रूरी होता है, यानी कि दवाइयाँ रेगुलर लेना बड़ा ज़रूरी होता है। और इसमें शुरू के पार्ट में कुछ साइड इफ़ेक्ट, यानी कि पेट में कुछ जलन महसूस होना, उल्टी लगना, और बहुत ही स्मॉल प्रोपोर्शन ऑफ लोगों को कुछ लिवर में सूजन आती है, तो ब्लड के टेस्ट के ज़रिए लिवर फंक्शन टेस्ट मॉनिटर करना बहुत ज़रूरी होता है, तो इसको आप ज़रूर करें। कई बार टीबी की दवाइयों के रिएक्शन से लिवर में काफ़ी सीरियस प्रॉब्लम्स आती हैं, लेकिन ये सारी चीज़ें अगर हम क्लोजली मॉनिटर करें तो इससे हम बच सकते हैं, और अगर दवाइयों को रेगुलर लें तो हम इससे बिल्कुल, ये बहुत ही अच्छी तरह से क्यूरेबल डिजीज़ है। डॉट्स के ज़रिए, गवर्नमेंट प्रोग्राम्स के ज़रिए इसमें काफ़ी हेल्प अवेलेबल है, इसलिए अफोर्डेबिलिटी भी इसको कोई ऐसी बहुत बड़ी इशू नहीं है। तो इसका प्रॉपर डायग्नोसिस करना, प्रॉपर टेस्ट के ज़रिए करना और इसका उचित treatment लेना, ये एक बहुत ही ट्रीटेबल डिजीज़ है। धन्यवाद।